दोस्तों Bar Bending schedule आप सीख रहे हो फ्री में, तो आज उसका थर्ड पार्ट है जिसमें काफ़ी चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें आप सीखने वाले हो, जिसमें हम Bar Bending schedule आगे करेंगे, लेकिन उससे पहले रूल तो समझ होने चाहिए जो आपको साइट पे भी काम आएंगे। सबसे पहला रूल है बेंडिंग का। जैसे आप सामने देख रहे हो, एक कॉलम को पूरा बांधा गया है, उसको बेंड किया गया है, उसकी स्टीरअप है। स्टीरअप का तो BBS हम करेंगे, लेकिन जब ये बेंडिंग की जाती है, जैसे ये सरिया सामने आप देख रहे हो, इसको जो बेंड किया गया है, ये सही तरीका क्या है और IS code हमें क्या कहता है, और लोग घर की कंस्ट्रक्शन में गलती कर रहे हैं। होता क्या, अगर प्रॉपर तरीके से मैं बताऊंगा प्रॉपर तरीका क्या होता है इसको बेंड करने का। अगर प्रॉपर तरीके से आप इसको बेंड नहीं करोगे तो इसके बेंड में क्रैक्स आ जाते हैं और वो क्रैक्स फेलियर का कारण बनते हैं, वो सरिया स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है, कॉलम वहीं से फेल होगा। जब वो चीज़ टूट जाएगी तो कॉलम गिरने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं अर्थक्वेक में। तो आपको जब भी आपके घर में बेंडिंग करवानी है, इस तरीके से नहीं करवानी है। जहां सामने आप देख रहे हो ये बेंड कैसे किया जा रहा है, एक रॉड की हेल्प से बेंड किया जा रहा है और एक डाई बोलते हैं हम लोग इसको कंस्ट्रक्शन में, डाई की हेल्प से किया जा रहा है। जहां आपने देखा होगा ठैया बना दिया जाता है, दो सरिये लगा दिए जाते हैं और उन्हीं पे बेंड किया जाता है। वो गलत तरीका है। अगर वैसे करना रहेगा तो आपका कॉलम क्या होता है, आपका बेंडिंग जो भी कॉलम है, बीम है, उसमें फेलियर के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपको हमेशा जब भी बेंडिंग करनी है Mandrel की हेल्प से करनी है। ये मशीन है, बेंडिंग मशीन है, और बेंडिंग मशीन में भी सिंपल तरीका होता है। उसमें भी अगर आप Mandrel, ये सामने जो सर्कल देख रहे हो, मतलब Mandrel का डाया रहता है, वो डाया आपको कितना रखना होता है। देखो ऐसे तो आपका अगर 16 mm का बार है, 16 mm का डाया का बार है, उससे या कम का है, तो आपको फोर डाया, फोर डी के हिसाब से आपको करना होता है। कितना, फोर डी के हिसाब से। अगर 16 mm से ज़्यादा डाया है तो आपको कितना करना होता है, सेवन डी। तो मैं इसको सब चीज़ों को दोनों को निकाल देता हूँ, सिंपल लैंग्वेज में, सिंपल भाषा में पकड़ लो। अगर आपको बेंडिंग करनी है मशीन पे तो एट डी, एट डी का Mandrel आपको हमेशा यूज़ करना है। एट डी क्या हो गया, अगर 10 mm का बार हम बेंड करने जा रहे हैं Mandrel पे, तो आपको करना है एट इंटू टेन, मतलब 80 mm का Mandrel आपका ये होना चाहिए। कितना, 80 mm का Mandrel होना चाहिए। अगर 20 mm का यूज़ कर रहे हैं तो एट इंटू ट्वेंटी, एक सौ साठ एम एम का Mandrel हमें इसमें यूज़ करना है। अगर ये हम इस हिसाब से Mandrel यूज़ करेंगे तो हमारी बेंडिंग जो होती है वो प्रॉपर होती है, उसमें कोई क्रैक नहीं आता सरिये में, और वो सही तरीके से परफॉर्म करता है सरिया। ये हो गया एक बेसिक पॉइंट BBS का। अभी आते हैं हम Bar Bending schedule किसका, एक तो हम रेक्टेंगुलर स्केयर शिप, स्केयर स्टीरअप का करेंगे, फिर Triangle stirrup का करेंगे, Diamond stirrup का करेंगे, तीनों का आप BBS करेंगे और आपको रूल समझाता जाऊंगा साथ साथ में। देखो कोड का मैंने आपको कहा था IS code 25021963, ये हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। इसमें जो फॉर्मूले लिखे हुए हैं, हर एक शेप का आपको cutting length मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन समझने में मुश्किल आती है और प्रैक्टिकली ये चीज़ थोड़ी दिक्कत आ जाती है। तो जो मैं Bar Bending schedule आपको सिखाऊंगा वो प्रैक्टिकली जो साइट पे हम एग्जीक्यूट करते हैं उस हिसाब से। बाकी जब आप एक्सेल में BBS बनाओगे, ये फार्मूले डाल लो, आपके इजीली कैलकुलेट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन साइट पे जब वो cutting length निकालते हैं और इसमें फार्मूले से मैच करते हैं तो काफ़ी डिफरेंस होता है उसमें, तो दिक्कत आती है। तो I S code तो पढ़ लो आप, वो तो मैं आपके लिए वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको पढ़ लो। अभी मैं थियोरेटिकली दिखाता हूँ आपको कैसे हम प्रैक्टिकली साइट पे BBS करते हैं। तो बेसिक स्टीरअप से स्टार्ट करेंगे, मतलब जैसे Diamond हो गई, रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, फिर Triangle हो गई, इनसे स्टार्ट करते हैं, फिर आगे आगे बीम वगैरह का करेंगे, कॉलम का करेंगे। मेरी ड्राइंग और राइटिंग इस सब पे मत जाना, बस समझो, समझ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो कॉलम हमने ले लिया 300 बाय 400 का कॉलम है हमारा, कंक्रीट के साथ, ठीक है, कंक्रीट के साथ। और अंदर जो स्टीरअप है उसके, मतलब देखो स्टीरअप क्या है हमारा, कॉलम है 300 बाय 400 का, ये ले लिया 300 बाय 400, बहुत कटिंग हो गई आज तो, 300 बाय 400 का कॉलम हो गया। और 50 एम एम कवर हमने निकाल दिया इधर से इधर से, तो हमारा बचा 300 में से कितना बचा 200, और 400 का है तो 50 कवर इधर से निकाला, 50 इधर से बचा 300। तो अभी सीधा cutting length निकालते हैं। देखो फॉर्मूले में बहुत होगा, टू ए बी कुछ नहीं करना है, ये दोनों साइड, ये वाली और ये वाली, इन देखो ये वाली जो साइड है हमने जब कवर निकाल दिया 400, इधर मैं आपको सिंपल थोड़ा समझा देता हूँ, 400 माइनस फिफ्टी तो 50, तो हमारा आ जाएगा 300, तो वो ये साइड हो गई, ठीक है, ये और ये साइड। फिर 300 माइनस फिफ्टी, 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 फिफ्टी पता है ना कवर हो रहा है माइनस, तो 200, तो ये, ये वाली हो गई साइड, तो हमें पता चल गया। अभी ये वाली साइड का दोनों का ले लो, ये वाली साइड, ये वाली साइड, 300 प्लस 300 प्लस ये वाली साइड, ये वाली साइड, 200 प्लस 200 प्लस 2 into ten D, two into ten D क्या है, ये हुक, दो हुक है, एक दो, दो आ गया, और टेन डी आपको हुक पकड़ लेनी है, ठीक है, टेन इंटू डी, तो ये 600 आ गया, ये 400 आ गया, 2 आ गया, ये टेन आ गया ये वाला, और डी टेन, ये डी क्या था हमारा, डाया आप स्टीरअप, जितना आठ एम एम का यूज कर रहे हो, दस एम एम का, बारह एम एम का, तो वो लिख देना है 10, तो ठीक है। इसको दोनों मल्टीप्लाई कैलकुलेट किया, इधर आ गए, इनको किया प्लस, ये आ गया, ठीक है, ये आ गया 1200। फिर हमें अभी इसका रिंग का भी डिडक्शन निकालना है, मतलब डिडक्शन करना पड़ेगा, बेंड हुए हैं जो, क्योंकि जब चीज को बेंड किया जाता है तो इलास्टिक होती है, थोड़ा वो बढ़ती है, तो हमारा सरिया वेस्टेज होगा, तो उसके लिए तो एक, एक दो तीन, तीन बैंड है हमारे 90 डिग्री के, तो 3 तीन कितने बैंड, एक दो तीन। तो जब 90 डिग्री का बेंड होता है तो हम कितना करते हैं डिडक्ट, टू डी, ये पहले पार्ट में बता चुका हूँ, टू डी। और दो बैंड है, एक हुक वाला, दो हुक वाले बैंड, दो हुक वाले बैंड, और उनका जब 135 डिग्री बेंड होता है हम कितना करते हैं, थ्री डी। बारह सौ माइनस थ्री टू और टेन क्या आ गया, आठ एम एम का, दस एम एम का स्टीरअप है डाया, वो आ गया टू थ्री इंटू डी, दस एम एम का ये आ गया। तो ये जब कैलकुलेट किया तो हमें मिल गया एक हज़ार अस्सी एम एम हमारा cutting length आ गया। जब ये हमारा cutting length आ जाता है एक हज़ार अस्सी, तो ये हम किसको दे देते हैं, स्टील बेंडर को दे देते हैं। वो सरिया काटता है और उसको बेंड कर देता है। और बेंड कैसे करना है, प्रॉपर Mandrel के साथ। क्लियर। अभी आ जाओ Triangle स्टीरअप, इसमें बच्चों को बहुत दिक्कत होती है बनाने में, तो इसको कैसे करना है, इसका सिंपल फार्मूला रट लो। तो उसका फार्मूला होता है cutting length का two H plus A plus उसका हुक लेंथ, मैंने एच एल को लिख दिया, क्या है, हुक लेंथ, उसको प्लस कर लेना। तो टू एच क्या है अभी, एच है ये साइड्स, ये साइड जो है, ड्राइंग देख रहे हो कितनी बढ़िया बनाई है, ये साइड है, ये साइड, ये साइड। और ए क्या है हमारा, ए है ये पूरा, ये ए है। और बी क्या है हमारा, बी है ये। क्लियर, इतना क्लियर हो गया, पकड़ लिया। हमारा कॉलम का साइज है 400 एम एम बाई 350 एम एम। अभी क्या करना है, एच निकालने का फॉर्मूला, पहले cutting length निकालने का, सीएल है, cutting length निकालने का फॉर्मूला है two H plus A H, ये क्लियर हो गया। फिर एच निकालने का फॉर्मूला क्या है, वो है under root bracket A divide by two का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, इतना क्लियर। अभी एच का जब फॉर्मूला हमें मिल गया, उसके अंदर ए है बी है, वो कैसे निकालना है, ए कैसे निकालना है वो देखो। ए आपका निकलेगा, ए हमारा ये था, ठीक है, तो 400 हमारा टोटल कितना है कॉलम का साइज 450, 40 40 एम एम हमने कवर ले लिया, एक यहां से 40 निकल जाएगा कवर, यहां से कवर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, 40 यहां से निकल जाएगा। फिर आपका जो सरिया होगा उसके सेंटर तक जाना है, मतलब मैं यहां बनाता हूं आपको, वहां कंफ्यूजन हो गई होगी ड्राइंग ड्राइंग में, सॉरी, ये ये ये, तो ये जो इसका सेंटर हमें लेना है स्टीरअप का, ठीक है। तो 4 एम एम यहां से छोड़ना है, जितने एम एम का आपका स्टीरअप होगा, अगर 10 एम एम का है तो 5 एम एम, अगर 12 एम एम का है तो छह छह छोड़ना है, ठीक है। तो 8 एम एम का स्टीरअप मैं यूज कर रहा हूं, 4 यहां से छोड़ा और 4 यहां से छोड़ा, तो हो गया 312 एम एम, क्लियर। फिर वैसे ही बी निकालना है हमें, बी क्या है, ये है हमारा, तो 350 टोटल है, चालीस कवर निकाला यहाँ से, चालीस ऊपर से, चार एम एम यहाँ सेंटर से, यहाँ से चार चार एम एम, तो हो गया टू सिक्सटी टू एम एम हमारा। क्लियर। ए बी निकल गया, अभी एच में भर देते हैं। ए का स्क्वायर, ए कितना है थ्री तीन सौ बारह डिवाइड बाई टू स्क्वायर, और हमारा बी कितना आया टू सिक्सटी टू। क्लियर। तो वो हो गया तीन सौ पांच एम एम हमारा इसका आ गया, इसका क्लियर करके। जब ये मिल गया हमें, एच भी है हमारे पास, ए भी है, ठीक है, तो हम निकाल लेंगे अभी। तो हमारा फार्मूला आ गया two H plus A plus H L minus bend. Bend deduction तो करनी ही करनी है हमें, मैं दिखाता हूं आगे क्या है। ये आप वहां देखोगे ना जब I S code के फार्मूले, वहां बेंड डिडक्शन कम ही करते हैं। तो टू एच कितना आया हमारा तीन सौ पांच प्लस ए कितना है हमारा तीन सौ बारह प्लस एच एल क्या है हुक लेंथ, मतलब ये जो हुक है, हुक तो होती है हमारी, तो ये दो हुक हैं, दो आ गई, टू लिख दिया। टेन डी हमें लेनी है, कितनी हुक कितनी ले रहे हैं टेन डी, टेन से ट्वेल्व डी लेते हैं जो वन थर्टी फाइव डिग्री मतलब इसमें। तो टेन इंटू आठ एम एम का सरिया यूज कर रहे हैं, तो टेन इंटू एट हो गया, माइनस बेंड डिडक्शन करनी है, सब वन थर्टी फाइव डिग्री के बेंड है, एक दो तीन चार, चार बेंड है, फोर, और जब वन थर्टी फाइव डिग्री का बेंड होता है तो कितना करते हैं हम थ्री डी, तो थ्री और डी कितना है हमारा आठ एम एम। तो इसको जब हम सब कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिल जाएगा nine eighty six M M हमें cutting length, एक लंबा सरिया आएगा उसको nine eighty six M cutting करेंगे तो इस तरीके की हमारी स्टीरअप तैयार हो जाएगी, आपको मेंटर बना के दे देगा। क्लियर। अभी जो हमारी रोम्बस या Diamond रिंग रहती है, स्टीरअप रहती है, उसका कैसे करना है ये वाली का, तो इसका फार्मूला क्या है, सेम फार्मूला है, कोई टेक्नोलॉजी इसमें नहीं लगने वाली है। फार्मूला आ गया एच, क्योंकि इसको अगर हम देखें तो ये यहां से क्या है Triangle ही है, दो Triangle है, तो इसका निकालते हैं, इसका cutting length का फार्मूला लिख दो, आप समझ जाओगे पहले। Four H plus H L, four H plus H L, four H क्या हो गया एक दो तीन चार, ये जब हमें मिल गए तो साथ में हुक मिल गई तो हमें cutting length मिल गई। तो उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए एच, तो एच का फार्मूला क्या होता है A square by two square plus B square by two, ये फार्मूला होता है। तो इसको निकालना है, उसके लिए हमें ए निकालना पड़ेगा। तो ए कैसे निकलेगा, ए क्या है हमारा, ए है ये कितना 350, तो 350 माइनस फोर्टी, फोर्टी और चार चार दोनों तरफ से। कैसे हुआ ये 350 आ गया हमारी इसकी लेंथ, कवर निकाल देते हैं, निकाल दिया कवर दोनों तरफ से 40 40 एम एम। फिर जैसे मैंने कहा था आपका जितना डाया का स्टीरअप हो आठ हो तो चार चार निकाल देना है, दस हो तो पांच पांच निकाल देना है, उसके सेंटर टू सेंटर हमें जाना होता है, ठीक है।
ये निकल गया, ये आ गया हमारा 262 mm। फिर बी 300, ये वाला बी क्या है 300 माइनस दोनों तरफ से कवर माइनस आधा आधा अंदर जाना 212 mm। क्लियर। तो एच यहां से निकल जाएगा, एच में वैल्यू पुट कर देंगे ए की, ठीक है, वैल्यू पुट कर दी, बी की भी वैल्यू पुट कर दी ये वाली, और ये कैलकुलेट करके आया है 168.5 mm आ रहा है। cutting length का फॉर्मूला क्या है, four H plus hook length, तो आ गया फोर इंटू एच क्या था हमारा 165.8 mm, ये आ गया। और हुक लेंथ, दो हुक है हमारी, क्लियर, टू और टेन डी, टेन और आठ डाया का, क्लियर, 866 mm आ गया। फिर फिर हमें बेंड डिडक्शन करनी पड़ती है, तो बेंड डिडक्शन इसमें कैसे होगी, एक दो तीन, ये है 90 डिग्री के bend, three into two D ninety degree के लिए, टू इंटू आठ का डाया का सरिया, और दो बेंड है 135 डिग्री के, two into three eight, two three D, three into eight, eight जो हमारा डाया है, तो इसको कैलकुलेट करेंगे 770 एम एम हमारा इसका cutting length आ गया। तो इस तरीके से इसकी cutting length निकाली जाती है। क्लियर, इतना क्लियर हो गया। अभी हम नेक्स्ट जो पार्ट्स आएंगे उसमें two leg, three leg, four leg, five leg, six leg, हर लेग की स्टीरअप की BBS करेंगे, फिर बीम की, कॉलम की, हर चीज़ की। आ, कल शायद मैं आपके लिए जो कैंटिलीवर बीम होता है, टैपर्ड बीम, बहुत कमेंट आ रहे हैं, तो उसको पहले कवर कर लूँगा, तो वो उसको दिक्कत आती है आपको करने में, तो वो टैपर्ड बीम की हम BBS कर लेंगे। तो फिर आगे पार्ट्स आते रहेंगे, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।